ओला दुनिया की सबसे बड़ी electric scooter manufacturing facility भविष्य की फैक्ट्री के मालिक हैं। उनकी फैक्ट्री अपने नए electric scooter model Ola S1 Pro के साथ मार्केट में भविष्य में तहलका मचाने की कोशिश में लगी हुई है। ये स्कूटर अपनी अफोर्डेबल प्राइस और हाई परफॉर्मेंस के साथ मार्केट पर आसानी से टेक ओवर कर सकता है। इस मशीन की अधिकतम टॉर्क वैल्यू इंप्रेसिव है 58 Nm और इसकी अधिकतम पावर 8.5 किलोवाट है। हालाँकि इन अच्छे परफॉर्मेंस नंबरों और कंपनी के ग्लोबल प्लान्स के बावजूद इस स्कूटर में कुछ सीरियस तकनीकी खामियाँ हैं। क्या ये अपने प्रचार पर खरा उतर पाएगा? आइए पता लगाते हैं। Ola scooter एक internal permanent magnet IPM motor पर चलता है। इन इलेक्ट्रिक मोटर्स में परमानेंट मैग्नेट्स होते हैं, जो उनकी आयरन रोटर्स के अंदर गहराई में लगाए हुए होते हैं। आईपीएम मोटर एक बढ़िया विकल्प है, क्योंकि इसके टॉर्क टू वेट रेशियोज बहुत ज़्यादा हैं। जब हम आईपीएम मोटर की तुलना ज़्यादातर दूसरे ई स्कूटर्स में इस्तेमाल किए जाने वाले बीएलडीसी सरफेस माउंट मोटर्स से करते हैं तो आईपीएम मोटर्स उतनी ही वॉल्यूम के लिए ज़्यादा टॉर्क देती है, क्योंकि आईपीएम का iron rotor additional reluctance torque प्रदान करता है। यही कारण है कि जब आप अपना Ola scooter शुरू करते हैं तो आपको ज़्यादा एक्सेलरेशन मिलता है। आईपीएम मोटर को स्टेटर वाइंडिंग के लिए एसी सप्लाई की ज़रूरत होती है। इस पावर को सप्लाई करने के लिए ओला बनाना बैटरी पैक का इस्तेमाल करता है, जो छोटे सिलेंड्रिकल एनसीए सेल्स का एक संग्रह है। ज़ाहिर है हमें बैटरी के डीसी सप्लाई को एसी सप्लाई में बदलने के लिए बीच में थ्री फ़ेज़ इन्वर्टर का इस्तेमाल करना होगा। स्कूटर में कंट्रोलर का भी इस्तेमाल किया गया है। इसका मुख्य काम ऑल्टरनेटिंग करंट की फ्रीक्वेंसी को नियंत्रित करना है। उदाहरण के लिए, जब आप एक्सेलरेट करते हैं तो कंट्रोलर को यह संकेत मिलता है और ये इन्वर्टर को एसी करंट की फ्रीक्वेंसी बढ़ाने का आदेश देता है। फ्रीक्वेंसी जितनी ज़्यादा होगी, आईपीएम मोटर की गति उतनी ही ज़्यादा होगी। आइए इन इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स को स्कूटर के अंदर देखें। भारी इन्वर्टर और अन्य इलेक्ट्रॉनिक्स, यही कारण है कि आप अपने Ola scooter पर ये प्रोट्रूडिंग और इरिटेटिंग पार्ट देख सकते हैं। कंट्रोलर न केवल इन्वर्टर को उसकी फ्रीक्वेंसी बदलने का आदेश देता है, लेकिन ये Ola scooter का दिमाग है। कंट्रोलर इस स्कूटर के अद्भुत सॉफ्टवेयर कंट्रोल्स को संभालता है, जैसे password enabled driving, navigation, speed modes control और कई अन्य कूल फीचर्स। अब आइए स्कूटर को चलाते हैं और इसके आवाज़ को चेक करते हैं।
ओला की स्कूटर इतनी साइलेंट है कि आपको पता भी नहीं चलेगा।
ओला और अन्य ई स्कूटर्स के बीच नॉइस डिफरेंस का कारण ट्रांसमिशन है। जैसा कि आप देख सकते हैं, आईपीएम मोटर को Ola scooter के बीच में रखा गया है। रोटेशनल एनर्जी को बेल्ट ट्रांसमिशन के माध्यम से पीछे के टायर में ट्रांसफ़र किया जाता है। ये सिंगल स्टेज ट्रांसमिशन है। अन्य स्कूटर्स, उदाहरण के लिए एथर, ज़्यादा टॉर्क प्राप्त करने के लिए टू स्टेज ट्रांसमिशन सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए ज़्यादा गियर्स की वजह ज़्यादा आवाज़ होती है। ओला सिंगल स्पीड ट्रांसमिशन के साथ काम कर सकता है, क्योंकि आईपीएम मोटर स्वाभाविक रूप से एक अच्छा टॉर्क आउटपुट देती है। क्या आपने सोचा है कि ओला ने मोटर को बीच में क्यों रखा है और सीधे टायर में हब मोटर के रूप में क्यों नहीं? इसका कारण sprung to unsprung weight ratio है। आइए इस महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट के बारे में और जानें। स्प्रंग वेट सस्पेंशन स्प्रिंग्स पर रेस्ट करने वाले कंपोनेंट्स का वज़न है, जैसा कि यहाँ दिखाया गया है, जबकि अनस्प्रंग वेट स्प्रिंग्स के बाद का वज़न है। अगर स्प्रंग टू अनस्प्रंग वेट का रेशियो ज़्यादा है तो आपको स्पीड बम्प्स और गड्ढों पर अच्छा ट्रैवल कंफर्ट मिलता है। यहाँ आप देख सकते हैं कि मोटर स्प्रंग वेट का एक हिस्सा है। मान लीजिए ओला ने हब मोटर का इस्तेमाल किया है, जिसमें इन व्हील प्लेसमेंट है। उस स्थिति में अनस्प्रंग वेट बढ़ता है और रेशियो कम हो जाता है, जिससे आप गाड़ी चलाते समय असुविधा का अनुभव करेंगे। इसी वजह से Ola electric hub motor motor के बजाय मिड ड्राइव मोटर का इस्तेमाल करता है। क्या आपने स्कूटर के शॉक एब्जॉर्बर में कुछ खास देखा? ये इस तरह से झुका हुआ नहीं है, बल्कि ये हॉरिजॉन्टल है। इसे कैंटिलीवर सस्पेंशन कहा जाता है और आप इसे यहाँ स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। कैंटिलीवर सस्पेंशंस कैसे काम करते हैं और Ola scooter उनका इस्तेमाल क्यों करते हैं? ये कैंटिलीवर सस्पेंशंस ड्राइवर्स के लिए एक फ़ायदेमंद होते हैं क्योंकि उन्हें ज़्यादा बूट स्पेस मिलती है। इस सस्पेंशन का एक एंड चेसिस से और दूसरा एंड ट्रायंगुलर लीवर से जुड़ा है। इस पॉइंट पर लीवर पिवटेड होता है। इस लीवर का दूसरा एंड व्हील से जुड़ा होता है। इन एनिमेशंस को ऑब्जर्व करके आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे टायर ऊपर और नीचे जाता है, ट्रायंगुलर लीवर घूमता है और इस मोशन को शॉक्स में ट्रांसफ़र करता है। Ola scooter के साथ एक बड़ी समस्या यह है कि जब यूज़र इसे हाइपर मोड पर चलाने की कोशिश करता है तो मोटर और बैटरी के गर्म होने के कारण स्कूटर कुछ समय बाद अपने आप नॉर्मल मोड में चला जाता है।
हाइपर मोड में मोटर ज़्यादा समय के लिए ज़्यादा पावर खींचती है और बैटरी के साथ ये भी ज़्यादा गर्म हो जाती है। अगर ये ओवरहीटिंग जारी रहती है तो मोटर वाइंडिंग जल सकती है और बैटरी में आग लग सकती है। इस परिणाम से बचने के लिए एक स्मार्ट बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम लगाया गया है और इसे बैटरी पैक के साथ ही इंटीग्रेट किया गया है। जैसे ही बैटरी का तापमान सुरक्षित सीमा से ज़्यादा हो जाता है तो ये इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम कंट्रोलर को सामान्य मोड में स्विच करने का संकेत देता है। इस सोल्यूशन की वजह से मोटर भी बच जाती है। ये नियंत्रण भारत के गर्म वातावरण में विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। इस बाइक की सबसे शानदार विशेषताओं में से एक है रीजेनरेटिव ब्रेकिंग, जो आपको ज़्यादा रेंज प्रदान करती है। यहाँ मोटर जनरेटर का काम करती है। यहाँ ब्रेकिंग बिना किसी मेटल टू मेटल कांटेक्ट के होती है। इस स्कूटर की एक दिलचस्प ब्रेकिंग विशेषता यह है कि केवल थ्रॉटल को रिवर्स दिशा में घुमाने से रीजन आपको ज़्यादा इंटेंस ब्रेकिंग देगी। जैसे ही आप थ्रॉटल को रिवर्स दिशा में घुमाएँगे, स्मार्ट कंट्रोलर स्टेटर आरएमएफ की दिशा को रिवर्स कर देगा। इससे रोटर को रिवर्स टॉर्क मिलता है और मोटर अचानक रुक जाती है। ओला में इस विशेषता को फोर्स्ड रीजन कहा जाता है। संक्षेप में कहें तो फोर्स्ड रीजन किसी घूमते हुए व्हील को अपने हाथ से रिवर्स दिशा में घुमाकर फोर्सफुली रोकने के बराबर है। ओला S1 scooter की एक खामी पहाड़ी पर चढ़ने के दौरान एक पीछे बैठे यात्री के साथ है। स्कूटर इस स्थिति के लिए आवश्यक हाई टॉर्क के मांग को पूरा करने में विफल रहता है। इस स्कूटर के बारे में एक और ग्राहक की शिकायत यह है कि नॉर्मल टर्न्स में अगर ड्राइवर लंबा है तो हैंडल उसके घुटनों के बहुत करीब पहुँच जाता है, जिससे असुविधा होती है। इसके अलावा S1 Pro model में हाल ही में आग लगने की घटना हुई थी और सरकारी अधिकारी मूल कारण की जाँच कर रहे हैं। इस स्कूटर के कुछ अन्य मुद्दों के बारे में जानने के लिए कृपया PluginIndia के वीडियो देखें। इन सभी चिंताओं ने स्पष्ट रूप से स्कूटर के प्रति जनता के उत्साह को कम कर दिया है। आप में से बहुत से लोग जानते हैं कि ओला electric scooter वास्तव में नेदरलैंड्स की एक कंपनी ईटरगो का ऐप स्कूटर था। ऐप स्कूटर को यूरोपीय सड़कों और यूरोप के 17 डिग्री सेल्सियस गर्मी के तापमान के लिए डिज़ाइन किया गया था। ओला के मालिक श्री भाविश को स्कूटर के डिज़ाइन में काफ़ी मॉडिफिकेशंस करने पड़े ताकि इसे भारत की बम्पी रोड्स और गर्मियों के तापमान में 40 डिग्री सेल्सियस तक सहन करने लायक बनाया जा सके। उन्होंने भारतीय परिस्थितियों के लिए स्कूटर को फिर से डिज़ाइन करने के लिए पूरे एक साल का समय बिताया। इन एडेप्टेशंस को इफ़ेक्टिव तरीके से प्राप्त करने के लिए आर&डी का एक साल स्पष्ट रूप से काफ़ी नहीं है। हमें उम्मीद है कि एक और साल के प्रयास के साथ कंपनी एक बेहतरीन अफोर्डेबल electric scooter ला पाएगी। ओला इस स्कूटर को ग्लोबल मार्केट में रिलीज़ करने की भी योजना बना रही है।
Ola scooter की अन्य engineering अचीवमेंट्स और एडिशनल कमियों के बारे में पूरी तरह से जानने के लिए कृपया PluginIndia के इस डिटेल्ड वीडियो को देखें। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। शुक्रिया।